Good morning class nine students. तो प्रीवियसली जो हमने टॉपिक पढ़ा था poverty स्टैटिस्टिक्स इन इंडिया, और उसमें हमने डिस्कस किया था कि जो इंटर स्टेट डिस्पैरिटीज़ है, मतलब कौन सा स्टेट सबसे ज़्यादा पुअर है, कौन सा स्टेट सबसे ज़्यादा एक तो पुअर है, दूसरा कौन सा स्टेट कम पुअर है या पॉवर्टी नहीं है वहाँ पे, तो वो हमने डिस्कस किया था। उसके बाद हमने <clears throat> उसके साथ ही टॉपिक डिस्कस किया था ग्लोबल पॉवर्टी सिनेरियो। मैंने पूरे वर्ल्ड का आपको बताया कि चाहे वो डेवलपिंग कंट्रीज़ हो, चाहे अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हो, चाहे वो डेवलप्ड कंट्री हो, तो वहाँ पे जो वर्ल्ड बैंक ने एक क्राइटेरिया बनाया है कि मतलब 1.9 डॉलर पर डे जिसकी इनकम होगी वो उससे one point one point nine dollar जिसकी पर डे इनकम होगी इंडिविजुअल की, ठीक है, जो उससे कम इनकम कमाता है तो वो पॉवर्टी में आता है, ठीक। तो वो हमने डिस्कस किया। तो आज हमारा जो टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है as per your examination point of view, cause of poverty. तो कॉज ऑफ पॉवर्टी में हम देखेंगे आज कि पॉवर्टी किन चीज़ों से आती है, मतलब what are the causes, या हम कह सकते हैं कि जो पॉवर्टी लाते हैं, जो गरीबी लाते हैं, चाहे इंडिविजुअल लेवल पे चाहे नेशनल लेवल पे, ठीक है, या कंट्री लेवल पे अगर हम बात करेंगे, कौन से मेन कॉज है। There are so many causes, देखो एक कॉज नहीं हो सकता है, there are so many causes, लेकिन जो हम आज कॉजेज डिफरेंट डिस्कस करने जा रहे हैं तो वो मेन कॉजेज ऑफ पॉवर्टी है, ठीक है। The first cause is bad policies of British colonial administration. तो जब हम बात करेंगे, जब ब्रिटिश रूल यहाँ पे था तो ब्रिटिश रूल के जो कुछ बैड पॉलिसीज़ थी हमारी कंट्रीज़ में, जैसे यहाँ का जो हैंडीक्राफ्ट्स था उसको प्रमोट नहीं किया गया, या जो इंडस्ट्रीज़ यहाँ पे थी उनको प्रमोट नहीं किया गया, उनको उनकी तरफ मतलब जो भी इंडस्ट्री मतलब प्रॉफिटेबल इंडस्ट्री थी, जो भी इंडस्ट्री बहुत अच्छा काम कर रही थी, बहुत अच्छा प्रोडक्शन दे रही थी, उन पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया, उनको मतलब बैक फुट पे लाया गया जो ब्रिटिश रूलर्स थे। तो उससे क्या हो गया, जो यहाँ पे ट्रेडिशनल हैंडीक्राफ्ट्स थे उनका मतलब मेन सोर्स ऑफ इनकम जो था, अर्निंग जो थी, वो हैंडीक्राफ्ट्स मतलब जो हैंडमेड थिंग्स थे, तो उसको डिस्ट्रॉय किया गया। मतलब जो ब्रिटिश रूलर्स थे, जो ब्रिटिश रूल यहाँ पे था, कॉलोनियल एडमिनिस्ट्रेशन ने उसको टोटली खरा तबाह कर दिया जो हैंडीक्राफ्ट्स यहाँ पे था। और जो इंडस्ट्रीज़ थे उनको भी मतलब उनकी तरफ़ ध्यान भी नहीं दिया गया, उनकी, उनको बंद करवाया गया। उससे क्या हो गया? जॉब डेक्लाइन हो गई। जब जॉब डेक्लाइन हो गई मतलब जब जो आपके पास इंडस्ट्रीज़ थे, जो आपके पास हैंडीक्राफ्ट्स थे, जब वहाँ से मतलब आपको कोई सोर्स ऑफ़ इनकम नहीं है तो वहाँ से वो लोगों ने छोड़ दिया तो उससे क्या हो गया, जॉब डेक्लाइन हो गई। जब जॉब डेक्लाइन हो गई, जब जॉब्स में कमी आ गई तो उससे अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गई। जब अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गई तो अल्टीमेटली जो हमारा जो अर्निंग हैंड्स थे, जो लोग कुछ कमा रहे थे तो उनके पास अब पैसा नहीं तो ये बन जाता है, ये जन्म देता है पॉवर्टी को। तो this is the first cause of poverty bad policies of British colonial administration. उसके बाद अगर हम दूसरी बात करेंगे, दूसरा पॉइंट जो दूसरा काज है high growth rate of population. देखो, अगर हम बात करेंगे इंडिया की, यहाँ पे जो ग्रीन रेवोल्यूशन और जो मॉडर्न जो एग्रीकल्चर मेथड्स आ गए या टेक्नोलॉजी, मॉडर्न टेक्नोलॉजी आ गई, ठीक है, उससे एग्रीकल्चर पे बहुत पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ा है। एग्रीकल्चर हम सेल्फ सफिशेंसी हमारी कंट्री बन गई है इन क्रॉप्स में या जो हमारा जो फ़ूड प्रोडक्शन है। लेकिन उसके साथ साथ अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे पॉपुलेशन कंटिन्यूसली इंक्रीज़ हो गई। तो जब high growth rate of population हो गई तो यहाँ पे मुश्किल हो गया job opportunities was very difficult find out job opportunities. तो गवर्नमेंट के पास मतलब इतने एवेन्यूज़ नहीं थे, इतने वेज नहीं थे कि वो लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करे। तो उससे क्या हो गया, ये भी एक काज बन जाता है पॉवर्टी का कि जब पॉपुलेशन किसी कंट्री में ज़्यादा होती है तो गवर्नमेंट मतलब उनके जो लोग होते हैं उनके पास कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं, उनके पास एम्प्लॉयमेंट नहीं होती है, उनके पास जॉब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं होती है, तो उससे जो उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बहुत डिक्रीज़ हो जाता है, उनके पास इनकम नहीं होती है, तो अल्टीमेटली उससे क्या होता है, पॉवर्टी जन्म लेती है। तो ये है आ, मतलब जो अगर हम high growth rate of population की बात करेंगे, जब पॉपुलेशन बढ़ जाती है तो उससे क्या होगा, लोग गरीबी गरीब मतलब गरीब हो जाते हैं क्योंकि वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ नहीं होती है। उसके बाद हम तीसरे काज की बात करेंगे, हाई इन इनकम इनइक्वालिटी। तो ये भी एक प्रॉब्लम बन जाती है, ये भी एक काज है पॉवर्टी का। हाई इनकम इक्वलिटी मतलब हो गया जब आपके पास इनकम इक्वलिटी होती है, मतलब कोई कमा रहा है, कोई पैसे ज़्यादा कमा रहा है, कोई कुछ नहीं कमा रहा है। तो ये भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है हमारी कंट्री में कि यहाँ पे इनकम इक्वलिटी है। That means अगर इसके कुछ काज है, जैसे लैंड रिफॉर्म्स जो हुए थे यहाँ पे, तो उसमें जो फेलियर ऑफ लैंड रिफॉर्म्स की अगर हम बात करेंगे, उस वक्त लैंड डिस्ट्रीब्यूशन जो मतलब प्रॉपर लैंड डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हुई, या ऐसा भी कह सकते हैं कि जो land and other resources are not equally distributed. जो यहाँ पे ये भी एक काज बन जाता है पॉवर्टी का कि यहाँ पे कुछ लोग ज़्यादा क्यों कमा रहे हैं, कुछ लोगों के पास इनकम क्यों ज़्यादा है और कुछ लोगों के पास इनकम बहुत मतलब लिमिटेड है या बहुत कम है, जिससे उनके बेसिक नेसेसिटीज़ फुलफ़िल नहीं होती है। तो वजह मतलब उसका काज यही है कि लैंड एंड अदर सोर्सेज जो थे यहाँ पे वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट नहीं हुई है। तो इसलिए मैंने कहा कि फेलियर जो लैंड रिफॉर्म्स यहाँ पे हुए थे वो हम कह सकते हैं फेलियर ऑफ लैंड रिफॉर्म्स, मतलब यहाँ पे इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हुई थी, ठीक है। तो उससे क्या हो गया, poor becomes poor and rich becomes rich becomes richer becomes rich, ठीक है। तो गरीब गरीब होता गया और अमीर अमीर होता गया। जैसे अगर हम किसी लैंडलॉर्ड की बात करेंगे तो उसके पास लैंड है, तो मतलब जब land reforms failure of land reforms हो गए, किसी के पास ज़्यादा लैंड है, किसी के पास कुछ नहीं है, तो अल्टीमेटली जिसके पास कुछ नहीं है तो वो तो गरीब रहेगा ही, ठीक है। उसके बाद और एक काज है हमारा पॉवर्टी का, सिचुएशन ऑफ इंडेटनेस। तो सिचुएशन ऑफ इंडेटनेस मतलब हो गया एक ऐसी सिचुएशन जहाँ पे आप मतलब कहीं से मनी बारो कर रहे हो, लोन ले रहे हो, फिर उसको रिपे ऑफ नहीं कर पाते हो, you are not in a position to repay off that loan, ठीक है। तो ये भी एक कंडीशन है, ये भी एक काज है कि लोग पुअर मतलब पॉवर्टी आती है हमारी कंट्री में। उसमें जैसे अगर हम बात करेंगे जो लार्ज फार्मर्स होते हैं जिनके पास बहुत सारा क्रॉप प्रोडक्शन होता है, फिर वो उसको बेच देते हैं, सरप्लस जो उनके पास बचता है उससे वो अपने मशीनरी एंड टूल्स ख़रीदते हैं, ठीक है, या उससे उनके पास जो सरप्लस मनी होती है वो दूसरी जगह इन्वेस्ट करते हैं। लेकिन अगर हम स्मॉल फार्मर्स की बात करेंगे या वो फार्मर जो लैंडलेस फार्मर्स होते हैं जिनके पास ज़मीन ही नहीं होती है, ठीक है, तो वो क्या करते हैं, वो काम करते हैं लार्ज फार्मर्स के मतलब फार्म हाउसेस में, तो वहाँ से आ, वो कुछ कमाते हैं, थोड़ा बहुत उनको इनकम मिलती है। या ऐसे जो अगर हम बात करेंगे स्मॉल फार्मर्स की, स्मॉल फार्मर्स को अगर क्रॉप खरीदने होंगे या कोई भी मशीनरी ख़रीदनी होंगी तो उनके पास इतना पैसा नहीं होता है कि वो अफोर्ड कर सकें कोई नई टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करेंगे, कोई नई टेक्नोलॉजी खरीद सकें। वो क्या करते हैं, वो फार्मर्स से, लार्ज फार्मर से लोन लेते हैं, और जब लोन लेते हैं तो मान लो अगर उनका क्रॉप फेलियर होता है कभी कभार, या क्रॉप प्रोडक्शन में मतलब कोई भी नेचुरल डिज़ास्टर होता है तो उससे उनका क्रॉप ख़राब हो जाता है, या क्रॉप प्रोडक्शन बहुत कम होती है, तो अल्टीमेटली जो उन्होंने लोन निकाला होता है तो उसका जो इंटरेस्ट नहीं भर पाते हैं, तो ये भी एक कंडीशन होती है कि वो गरीबी में फंस जाते हैं। सिचुएशन ऑफ इंडेटनेस इसी को कहते हैं। और लास्ट हमारे पास social cultural and economic factor, ये भी एक कारण है पॉवर्टी का। Social culture and economic factors का मतलब हो गया जो सोशल ओकेजन्स होते हैं। जैसे अगर हम बात करेंगे किसी आ, मतलब फैमिली की मैरिज है, चाहे अमीर हो या गरीब हो, मतलब हर किसी को देयर आर सर्टन रिचुअल्स या ऐसा भी कह सकते हैं कि जो मैरिज सेरेमनी होती है उसमें बहुत सारा मतलब खाना पकता है, बहुत सारे पकवान बनते हैं। तो अल्टीमेटली अगर हम बात करेंगे, चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो, बहुत खर्चा करना पड़ता है शादियों पे, या अगर किसी की डेथ होती है, ठीक है, तो डेथ के टाइम भी आफ्टर थ्री डेज़ या फोर डेज़ उस पर बहुत सारा खर्चा करना पड़ता है, लोगों को खिलाना पड़ता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जब होती है तो इस पर गरीब को भी इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है और अमीर को भी। और गरीब जो इन्वेस्टमेंट कर रहा है तो उसके पास इतने रिसोर्सेज नहीं होते हैं, ठीक है, तो वो उस वक्त मतलब कहीं से भी बारो कर सकता है, कहीं से भी मनी बारो करता है और फिर उसको रिपे आप नहीं कर सकता है। तो ये भी एक कारण बन जाता है कि इससे भी पॉवर्टी आ सकती है। तो ये भी एक cause social culture and economic factors जो है, जैसे डॉवरी सिस्टम मैंने बताया, डॉवरी सिस्टम हमारे जो मतलब कंट्री में है कि गरीब को भी डॉवरी देनी पड़ती है, अमीर को भी देनी पड़ती है, ठीक है, और गरीब मजबूर हो जाता है तो अल्टीमेटली वो कर्जा जो डेट होता है, बोरो मनी फ्रॉम बैंक्स या अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, तो उसके साथ फिर वो रिपे आप नहीं कर सकता, तो ये भी एक कारण बन जाता है। फिर वो अपनी सारी जो प्रॉपर्टी है बेच देता है, तो ये भी एक कारण बन जाता है कि वो गरीबी में फंस जाता है, ठीक है। लास्ट फैक्टर जो है migration from rural area to urban area, तो ये भी एक मेन काज है पॉवर्टी का कि जब देखो जब रूरल एरिया में रूरल एरिया में क्या होता है, जो बैकवर्ड एरियाज़ होते हैं या जो रूरल पीपल होते हैं उनके पास उतने रिसोर्सेज नहीं होते, उनके पास उतनी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं होती है, तो वो क्या करते हैं, वो मतलब पैसे कमाने के लिए वो शिफ्ट हो जाते हैं या मूव हो जाते हैं from rural to urban area, क्योंकि अर्बन एरिया में बहुत सारे ऐसे कंस्ट्रक्शन वर्क्स होते हैं या बहुत सारे ऐसे मतलब वे वेज़ होते हैं जहाँ से वो पैसे कमा सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, जो रूरल एरिया के लोग होते हैं वो जाते हैं अर्बन एरिया में काम करने के लिए और वहाँ पे वो जो छोटे मोटे जॉब होते हैं वो करते हैं, ठीक है। जैसे स्ट्रीट स्ट्रीट सॉरी जैसे वो क्या बोलते हैं उसको, सड़क पे रेड़ा लगा के कुछ बेच देते हैं, ठीक है, या जो वहाँ पे सफाई करनी पड़ती है या जो जिनको हम कहते हैं पेटी जॉब्स करते हैं वहाँ पे। तो इससे क्या होता है, वो मान लो अनऑर्गेनाइज्ड जॉब्स करते हैं, उनको बहुत लिमिटेड इनकम मिलती है, और जब उनको बहुत लो इनकम मिलती है, जब उनको बहुत अर्निंग्स बहुत कम होती है, उनको वेजेस बहुत कम मिलते हैं, तो उससे उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बहुत लो हो जाता है, ठीक है। और वो जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बहुत कम होता है because they could not afford basic necessities, ठीक है, उनको बेसिक नेसेसिटीज़ फुलफिल नहीं होते हैं तो ये भी एक काज बन जाता है पॉवर्टी का, ठीक है। तो होप मुझे लगता है आज का जो टॉपिक था कॉज ऑफ पॉवर्टी बहुत ही अच्छा टॉपिक है, एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है, पाँच मार्क्स का question long answer type question पूछा जा सकता है। तो ये जो काजेज़ मैंने आपको बताए तो ये मेन काजेज़ ऑफ पॉवर्टी हैं, ठीक है। तो मुझे लगता है आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ आया होगा। तो अगर आपको कहीं पे भी कन्फ्यूजन है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। Thank you.